शिशु रोग एवं इस्त्री प्रसूती रोग से संबंदी संपूर्ण स्पेसिलिटी हास्पिटल आपके शहर खंडवा में पिछले आठ सालों से गुर्जर हास्पिटल नौचंडी मंदिर के पास खंडवा बच्चों के सब टीके लगाये जाते हैं इस्त्री वे प्रसूती वारेल हो रहा है जब इसकी पड़ताल की गई तो यह पता लगा कि यहकोटवाली थाना प्रभारी बलजीट सिंग विसेन है जो आज जिम खाना में मैच खेल रहे थे दरसल पुलिस और एक सामने वाली टीम के साथ जिम खाना में मैच था इस मैच में पुलिस की टीम जीत अगर चौके चौके लगाते हैं आज उन्होंने जिम खाना में खूब चौके चौके लगाए उनके साथ-साथ बताय जा रहा है कि उन्होंने भी अच्छी पारी खेली और जो सूबदार है ट्रैफिक में जाधम साब उन्होंने भी अच्छी पारी खेली दोनोंने खूब प्रण्ट फूट का उप्योग करते हुए उक्रीज से बाहर आए और आकर खूब लंबा शॉट लगाया स्ट्रेट में ग्राउंड के बाहर ही बॉल को पचा दिया कोतवाली थाना प्रभारी बलजीत सिंग बिसेन ने छे रन मारे और इसके बाद चोके चके और मारे कुल मिलाकर बताया जा रहा है कि उन्होंने 18 रन मारे क्योंकि 2020 का मैस था 18 रन में दो तीन चोके चके जड़े और अपनी टीम को इन की परफॉर्मेंस के बदोलत और इनके अन्य साथियों की अच्छी परफॉर्मेंस के बदोलत जीत हासिल हुई खंडबा पुलिस की टीम ने आज जिम खाना में जीत हासिल की सामने वाली टीम कौन थी इसका पता नहीं लग पाया क्योंकि इतना टाइम नहीं बचा ये वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ ये शक्स अच्छा शॉट लगाते हो नजरा है इसके बाद ध्यान दिया पता लगाने कोशिश की तो पता लगा ये कोतवाली थाना प्रभारी बलजीत सिंग बसेन है सोशल मीडिया पर कुछ जगह सिर्फ ये वीडियो बारेल हुआ और कुछ जगह पर हो सकता है इनका नाम डेटेल नीचे डाली हो लेकिन जिन जगा से हमें यह वीडियो प्राप्त हुआ महाँ पर कहीं इसका जिक्र नहीं था कि यह शॉट कौन मार रहे हैं और कौन बैटिंग कर रहे हैं उसके बाद जब इसकी परताल की तो पता लगा यह कोतवाली थाना प्रभारी बलजीत सिंग बिसेन है इस शॉट से तो यह दिखता है कि वो अच्छा क्रिकेट खेलते हैं कौतवाली भी अच्छा समाल रहे हैं क्राइम को कंट्रोल किये हूँ है और ऐसे ही करते रहें यह गई है और क्या बाद है झाल